आप सभी का स्वागत है आज हम कच्छा 10 के हिंदी का संपूर सिलेवस को देखेंगे कि आपके सिलेवस में क्या है और आपको पढ़ना है और कौन सा टापिक आपको छोड़ना है तो फ्रेंच देखिए आप यदि सिलेवस की एकार्डिंग आप यदि अपना तयारी करते हैं तो आपको बोर्ड के एक्जाम में 95% लाने से कोई नहीं रोक सकता है चलिए फ्रेंस यहाँ पर देखते हैं कि आपका संपूर सिलेबस क्या है फ्रेंस देखे आपको जो खंड और खंड बाव में ये दो भागों में हिंदी का पूरा संपूर सिलेबस बटा है खंड आवे जितने भी टापिक है आपको वहाँ से सिर्फ केवल वो केवल बहुँ विकल्पी प्रशन ही पूछे जाएंगे देखे फ्रेंस पहला आपका है कि हिंदी गद के विकास का संचिफ्त परिश्चा है उसमें आपको सुकली यूग और सुकलोत्तर यूग ही पढ़ना है जहां से आपके पांच नंबर के सवाल रहेंगे और परतेक एक नंबर का सवाल रहेगा ठीक है देखे फ्रेंस आपका दूसरा टापिक जो है यहां से हिंदी गद के विकास का संचिफ्त परिशे जिसमें रीती काल और आधुनी काल ही पढ़ना है यहां से भी आपके पांच नंबर के सवाल आएंगे परतेक एक नंबर का होगा ठीक है अब देखे फ्रेंस यहां पर आपको जो तीसरा नंबर का है इसमें आपको क्या करना है कि का पिस अंदर के तो तत्यों के बारें पढ़ना है जिसमें से आपको यहां क्या करना है कि का देखते हैं रस में सिर्फ आपको दो ही रस पढ़ना कौन सा हास रस और करूर रस को ही पढ़ना है जिसमें उसका परिभासा उधार और पहचान आपको आना चाहिए इ रूपकलंकार उत्प्रेचलंकार इसका लच्छड और उधाड़ आपको आना चाहिए यह भी आपके एक नमबर का सवाल आपके बोड़ के एक्जाम में आएगा इसके बाद आपका अगला पॉइंट है चंद चंद में आपको क्या करना है सोरठा रोला को परना जिसमें इसके लच्छड आपको आना चाहिए और साथ में इसका उधाड़ भी आपको आना चाहिए इससे भी आपके बोड़ के एक्जाम में एक नमबर का सवाल आएगा तो इस पकास रस से अलंकास चंद से आपके तीन प्रश्ण पूछे जाएंगे और बहुवी कल्पी प्रश्ण ही यह होगा ठीक है अब चलिए अगले टापिक को देखते हैं अगला टापिक आपका है हिंदी ब्याकरण जिसमें सब्द रचना के बारे में पढ़ना है जैसे आ अन अधी अप अनू उपसर नीर अभी परिसू इत्यादिय से बनने वाले शब्दों के बारे में आपको पढ़ना है उपसर के बारे में आपको पढ़ना है पूरा डिटेल से देखें खावला आपसर आपका समास समास में जो पढ़ना है फ्रेंस आपको दोंद समास प्रश्ण आपके पूछे जाएंगे अब चलिए देखते हैं कि आपके संस्क्रीट से क्या आगा संस्क्रीट के ब्याकरण में आपको सिर्फ सर्वनाम में तद और यूसमत का ही पढ़ना है जो आपके एक नमबर के प्रश्ण बोड के एकजाम में बहुए गल्पी आने वाल वाकिके स्वरूप के बारे में पढ़ना है आपका एक नमबर का प्रश्ण आएगा सात्वाए वाच्च के बारे में परियोग वाच्चे परिवर्तन पढ़ना है यह भी आपके एक नमबर का प्रश्ण आएगा आठवा जो है पद परिचे विकारी और विकारी के बारे मे जो कि आपके एक नमबर के आएंगे ठीक है फ्रैस देखे इस पकास टोटल आपको 20 बहुवी कल्पी प्रश्ण पूछे जाएंगे यहाँ पी जितने आठ तक टापिक बता इन सभी टापिकों से आपके केवल वा केवल बहुवी कल्पी प्रश्ण ही बनेंगे ठीक है अगला पॉइंट देखते हैं फ्रैस देखें यहाँ पी क्या है आपका कि वड़नात्मक प्रश्ण आएगा खंडबाव जिए कि जितने भी टापिक यहाँ बता रहे हैं वहां से आपका लांग क्वेश्ण बनता है ठीक है आपके जो लांग क्वेश्ण बनेंगे जितना तापिक अब बताने वाले हैं उन टापिकों को आप नोट करके उसको अच्छे से पढ़िए गया देखें पहला टापिक है गद्ध हेतु निर्धारित पार्ट वस्तु से गद्धांस पर आधारित प्रश्ण पूछा जाएगा जो तीन प्रश्ण रहेंगे और कितने से पार्ट वस्तु से पाधारित प्रश्ण पूछे जाएंगे यह आपके तीन नंबर को होगा दो प्रश्ण आएंगे पर टेक तीन नंबर को होगा फिर इसके बाद के फ्रेंस आपका संस्कृत गद्धांस का संद्रव सहीद हिंदी अनुवाद करने के लिए आता है यह लॉयाँ प्रक्षन दोस्तों यहां पहले आपते हिं तू पांच नमर कहते हैं को ऑफा क्ते हैं प्रक्षन अगला ऐत कशो होथा संक्रीट पद्यांस का संद्र्वर सीद हिंद ऑनुव टों सब्सकृतों सबस्क्राइब आपके एक्वेस्टन आएंगे तीन नमबर का प्रश्ण रह स्था इंपकी इन जीवन पर चेरा देता है लेक यह आपके कितने नमबर के करेंगे 33 नमबर कर दो पांच पांच नमबर कर आता है कितने नमबर कर आएगा पांच नमबर का आएगा कवी का जीवन पर्च लिखने के लिए और लेखा का जीवन पर्च लिखने के लिए आपका पांच पांच नमबर का यह प्रशन आते हैं आपके सामने अगला पॉइंट सातवा नमबर का कि संस्क्रीट खंड के पाठ वस्तु से कंठस्ट एक स्लोक जो प्रश्ण में ना आया हो उसको आप लिखना होता है दूर नमबर का प्रश्ण रहेगा ठीक है यह आपके चार लाइन यह आठ लाइन का पूझ देता है ठीक है अगला पॉइंट है संस्क्रीट खंड के पाठ वस्तु प्राधारित प्रश्णों में से कि दो का संस्क्रीट में क्या करना रहेगा आपको उत्तर देना रहेगा यह एक एक नमबर कर रहेगा ठीक है अब देखें फ्रेंज जो सबसे ज़्यादा नमबर का प्रश्ण प्रश्ण संख्या स्वास्त सिच्छा पारवड़ अमियातियात के नियों पर आधारित जो विश्य है उस पर निबंद आता है वो लिखना रहेगा जो आपका साथ नमबर का प्रश्ण यह आएगा इस पकास पचास नमबर के आपकी क्या होगा लिखित हो गए और 20 नमबर तक वहां से आपको लांग कोईशन पूछता है जिसमें आपको डिटेल से आपको लिखना रहता है अब देखें फ्रेंज यहां से आपको पता होगा कि आपका 30 नमबर के क्या होता है प्रैक्टिकल है यहां पर सभी पॉइंट को आपको एक बार देखा देते हैं सिर्फ इ चले जा रहा है इसको आप एक बार पढ़कर देख सकते हैं कि किस पॉइंट पर आपको पढ़ना है ठीक है तो देखें इस पकास आप जब देखेंगे तो यहां पर आपका कम्प्लीट हिंदी का था जिससे आपको बता दिए कि आपको टोटल कितने नमबर 20 नमबर का बव आपको सिलेबर्स अपलोड कर देंगे और सिलेबर्स के अकार्डिंग ही आप अपनी तयारी कीजिए जिससे आप बोर्ड की एक्जामिन 95 परतिशत आसानी से नमबर प्राप्त कर सकते हैं तो आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए है सब्सक्राइब करें